नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, VK knowledge electrical में आप सभी का स्वागत है। आपके ITI के CBT exam होने हैं और electrician 1st year वाले बच्चों के लिए हमने एक विशेष सीरीज स्टार्ट की थी जिसका नाम है परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। हम इसे दूसरी भाषा में, अपनी भाषा में बोल सकते हैं मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन। यानी इस सीरीज के माध्यम से हम आपको वो क्वेश्चन करवा रहे हैं जो आपके CBT exam में बार बार आए हैं। मोस्टली आपसे ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, यानी सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुए हैं। ये हमारी क्लास नंबर है 12। आपको बता दें कि इससे पहले 11 क्लासेज और दे चुके हैं। अगर इसी क्लास से जुड़े हैं तो पहला काम तो करो कि चैनल को सब्सक्राइब करो। क्यों? क्योंकि अगर ये क्लास सामने आई इसका मतलब चैनल तो देखा ही नहीं। और चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है ITI exam 2024 नाम से, जाकर के उसमें ये 11 क्लास देखो और इससे पहले थ्योरी की 20 इंपॉर्टेंट क्लास दी है उनको देखो, टाइम निकालो। मैं गारंटी दे रहा हूँ CBT exam में एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा। इन सारी क्लासेज में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और फुल डीपली एक्सप्लेन करके भी बताया यार, अगर पूरे साल कॉलेज नहीं भी गए ना तो भी पास की 100% पास की गारंटी है हमारी। बस उन क्लासेज को आप देख लेना। अभी कल परसों मैं एक बच्चे का कमेंट पढ़ रहा था, उसने कहा, मतलब कुछ इंग्लिश में भी लिखा, थोड़ा लास्ट में हिंदी में लिखा कि काश ये क्लासेज मुझे पहले कोई बता देता, है ना, मतलब इतनी डीपली। तो मैं चाहता हूँ कि आप जैसा कोई बच्चा और ना छूटे, सो प्लीज़ आप इस क्लास को शेयर कीजिए। आइए आज के प्रश्नों से शुरू करते हैं। रिपीटेड की क्या बात चल रही है, देखो आपके पर डे होती है 3 शिफ्ट, डेली 3 शिफ्ट होती है और 10 से 12 दिन पेपर चलते हैं। तो स्वाभाविक सी बात है क्वेश्चन रिपीट तो देखो होना ही है, है ना। तो वर्ष 2021, 22, 23 के CBT एग्जामों में जो सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन आए थे ना, वो हम इस क्लास के माध्यम से आपको दे रहे हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को करेंगे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और शेयर करने का काम करेंगे। आइए आज के प्रश्नों से शुरू करते हैं। पहला सवाल आपके सामने, कौन सा उपकरण एकीकृत उपकरण का एक उदाहरण है? एकीकृत को इंग्लिश में बोलते हैं इंटीग्रेटिंग। अब मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं क्योंकि मोस्ट रिपीटिव, देखो दो तो तीन बातें और थोड़ा देना चाहूंगा। जो 20 क्लासेस दी है ना, फुल एक्सप्लेन है, एक क्वेश्चन को कारण सहित बताया, दिमाग में फिट हो जाएगा, कभी नहीं भूलोगे। दूसरा, जो मोस्ट रिपीटिव की 11 क्लासेस दी थी ना, उनमें वो करवाए हैं जो सबसे ज़्यादा बार आए। अब तो वो है जो 2 बार, एक बार, 2 बार, एक बार आए थे वो। तो समय निकाल कर इन सबको देखना और अब रिपीट करवाएंगे पूरी तरह से। आज क्वेश्चन पर इंटीग्रेटिंग का मतलब क्या है? समाकलन भी बोलते हैं हिंदी में। एकीकृत कोई ज़रूरी नहीं है, समाकलन भी लिख करके वो आपको दे सकता है। दरअसल हमारे सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट 3 तरह के होते हैं, वैसे 2 तरह के होते हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी, यानी एब्सोल्यूट और सेकेंडरी। सेकेंडरी 3 तरह के होते हैं, इंडिकेटिंग, रिकॉर्डिंग और इंटीग्रेटिंग। इंटीग्रेटिंग वो होते हैं जो अपने कार्य के दौरान संपूर्ण रीडिंग को देते हैं, यानी जिस दिन बने थे उसके बाद अगर यूज होने शुरू हो गए तो वो कभी रीसेट नहीं होते। जैसे एम्पियर मीटर है, वोल्ट मीटर है, सप्लाई बंद कर दी, वोल्ट मीटर की सुई जीरो पर आ जाएगी, लेकिन नहीं। तो इसमें जो हमारा एग्जाम्पल आता है ना, वो होता है जैसे घरों का ऊर्जा मीटर हो गया, तो यहाँ सी ऑप्शन होगा एनर्जी मीटर। अब ऊर्जा मीटर आपको यूनिट दिखाता है, जैसे इस महीने आपके घर में लाइट 50 यूनिट कंज्यूम हुई तो वो आपको एक रीडिंग दे रहा है, अगले महीने रीडिंग 51 से शुरू होगी, वो है इंटीग्रेटिंग। ठीक है, अब इसका आता है टेजेंट गैल्वेनोमीटर वाला, ये भी क्वेश्चन आ चुका है, तो इसे बोलते हैं निरपेक्ष मापी यंत्र, इंग्लिश में बोलेंगे एब्सोल्यूट इंस्ट्रूमेंट। आज मैं सारे ही बताऊंगा क्योंकि अब और अपने पास समय नहीं है कि आपको क्लासेज फिर हो जाएगी जी, फिर हो जाएगी जी, या ये क्वेश्चन करवा दिया होगा, नहीं। तो इस क्वेश्चन में दो है, दोनों आए हुए हैं। एकीकृत की जगह केवल इतना पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा निरपेक्ष मापी यंत्र है, तब आपका डी उत्तर सही बनेगा। दोनों आए हुए हैं, बता रहा हूं। वोल्ट मीटर कोई भी हो, जनरली वोल्ट मीटर सूचक मापी यंत्र की श्रेणी में जाएगा, यानी इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट कहलाएगा। बताओ सवाल समझ में आया क्या? मिनट तो दो खराब हो गई इस पर, लेकिन क्वेश्चन पूरा हो गया। और मुझे नहीं लगता कि आज के बाद फिर इस क्वेश्चन की आपको दोबारा समझने की जरूरत पड़ेगी क्या, कहीं किसी को एक्सप्लेनेशन की दोबारा ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, है ना। तो आ जाओ क्वेश्चन पर। सवाल देखो, ट्रांसफार्मर में कंजर्वेटर का काम क्या है भाई? तीन पढ़ो, कंजर्वेटर का याद रखो, ब्रीदर का याद रखो, बकोल्ज रिले का याद रखो। तीनों में से किसी एक का काम आपसे ज़रूर पूछेंगे। अब कंजर्वेटर होता क्या है, आपको दो तीन बातें याद रखनी पड़ेगी। ऑक्सिलरी ऑयल टैंक है, मेन टैंक के ऊपर लगने वाला एक बेलनाकार आकृति का ड्रम है। मेन टैंक में तेल की जरूरत पड़ती है तो तेल की सप्लाई करता है। बाई चांस मेन टैंक में तेल का एक्सप्लोजन होता है तो वो वापस इसमें बैक मार जाता है, यानी ये एक तरह से मेन टैंक में संकुचन और प्रसार दोनों को जगह प्रोवाइड करवाता है। अब ऑप्शन पढ़ो, उष्मा को ट्रांसफ़र करना, इसका काम हीट ट्रांसफ़र करना नहीं है, हीट ट्रांसफार्मर साइड में जो टैंक है उनसे होता है, ठीक है। आंतरिक दबाव छोड़ने की अनुमति देना, ये वेंट प्लग का काम है। ये रहा डी उत्तर। क्या कह रहा है? Allow expansion of oil level due to load variation, भार में परिवर्तन के कारण जो तेल के स्तर में उतार चढ़ाव आते हैं उसके लिए परमिशन देना, टैंक फट ना जाए। डी उत्तर होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद करना यार। अच्छा, एक ना मैंने कल प्रैक्टिकल बताया था आपको, जिसमें सवाल पूछा था उसने कि इस सर्किट का नाम क्या है। वो प्रैक्टिकल अगर आपने देखा हो तो ये कर सकते हो, और बड़े घूम फिर के क्वेश्चन आते हैं यार, ठीक है ना। वो सेकंड ईयर वालों को बताया था, खैर मैंने आपका नहीं था। फैन रेगुलेटर का एक प्रैक्टिकल आता है सेकंड ईयर में, बड़ा इंपॉर्टेंट, यही तो है वो। ट्राइक लगा हुआ है, यहाँ डायक लगा हुआ है। डायक जो होता है वो ट्राइक और SCR की ट्रिगरिंग के लिए लगता है, और ये सीलिंग फैन का एग्जाम वो है, सिंबल है, सीलिंग फैन का प्रतीक है। यहाँ पर लोड लगा हुआ है, यहाँ पर कैपेसिटर लगा हुआ है। कल ही सेकंड ईयर वालों को प्रैक्टिकल करवाए हैं, तो डायग्राम देखकर याद रखना, इलेक्ट्रॉनिक फैन रेगुलेटर है ये।
इसरो का, जब आप अभी तो फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर पास कर लोगे, उसके बाद में भर्ती परीक्षा देनी होगी। भर्ती परीक्षा में सवाल आते हैं। इसरो में ITI electrician की भर्ती आती है जिसका नाम होता है टेक्नीशियन बी। तो इसरो टेक्नीशियन बी का एक सवाल पूछा, तो क्वेश्चन पूछा गया था, इलेक्ट्रॉनिक फैन रेगुलेटर में कौन सी डिवाइस काम में ली जाती है, और ट्राइक उत्तर था। ये देखो ये रहा, main terminal first, main terminal 2 और गेट ट्राइक में होते हैं। आपके सेकंड ईयर में आएगा ट्राइक, तब आपको पढ़ाएंगे। अभी याद कर लो बस, क्योंकि ये उपकरण वाले चैप्टर में से है तो क्वेश्चन आ सकता है सीधा, है ना, याद रखना, इंपॉर्टेंट बहुत है। निमी डायग्राम बहुत उठाते हैं, इसलिए डायग्राम वाले पर थोड़ा पूरा ध्यान रखना। आइए अगले सवाल पर। चल कुंडली उपकरण में डैम्पिंग बल का कार्य क्या है? देखो सूचक यंत्र बताया था मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले। सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट में एक विशेष प्रकार का, सेकेंडरी में तीन प्रकार होते हैं, जिनमें से एक मीटर होता है जिसका नाम है सूचक, इंग्लिश में बोलते हैं इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट, ठीक है ना। सूचक मापी यंत्र में एक पॉइंटर लगा रहता है, जैसे ampere meter, volt meter, watt meter example है, और वो पॉइंटर क्या करता है, ऐसे होता है और एक्सप्ले ऐसे रीडिंग जाती है, आगे की तरफ बढ़ता है, है ना। तो ये जो जीरो से उठ करके आगे की तरफ जाता है ना, इसके लिए एक अलग बल होता है। फिर वो पॉइंटर अनावश्यक गति ना कर जाए, उसकी स्पीड कंट्रोल करने के लिए एक और होता है। तो कंट्रोलिंग टॉर्क जो होता है वो वास्तव में अपोजिट काम करते हैं एक दूसरे के। तो फिर दो चीज़ जब एक दूसरे को खींचती है ना, तो वो कभी भी साम्य अवस्था में, इंग्लिश में बोलते हैं इक्विलिब्रियम, उसमें नहीं आती है, कभी उधर कभी उधर कभी उधर कभी उधर। इसको बैलेंस करना, इस क्रिया को बोलते हैं दोलन करना। यानी जैसे एम्पीयर मीटर था तो 4 एम्पीयर रीडिंग थी, वो 4 के कभी इधर आएगा कभी इधर आएगा। अब ऑपरेटर कंफ्यूज हो गया कितने एम्पीयर रीडिंग है, नहीं ना, तो उसको ख़त्म करने के लिए एक एक्स्ट्रा बल लगाते हैं जिसका नाम है डैम्पिंग। इसका अगर हिंदी आ गई ना पेपर में, तो हिंदी में इसे अवमंदक बल बोलते हैं, ठीक है। ये भी आगे 3-4 तरह का होता है, मतलब पूरा एक है डैम्पिंग टॉर्क। अगर ITI में मैं पढ़ाने की बात करूं तो पूरा एक दिन का क्लास है ये। डी उत्तर आएगा। दोलन के बिना सुई को नियंत्रित करना, सिंपल भाषा में है दोलनों को समाप्त करना। तीसरी भाषा में लिख देना पॉइंटर को फाइनल रीडिंग पर स्थिर करना, पॉइंटर को फाइनल रीडिंग पर स्थिर करना, ठीक है जी। अगले सवाल पर आइए। My dear, question समझ में आ रहे होंगे उम्मीद कर रहा हूँ। बदले में आपको एक लाइक देना होगा इस वीडियो को ज़रूर, क्योंकि हम लाइक से ही काउंट करेंगे कि कितने थे बच्चे जिनको ये क्लास पसंद आई। So please like the video. और एक जानकारी शेयर करना चाहूँगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए। हमारे एप्लीकेशन पर आपके IT first year के फ्री टेस्ट अवेलेबल है, ऐसे ही क्वेश्चंस हैं उनमें, तो उन टेस्टों को आप अटेंड कर सकते हैं। हाँ, एक काम करना होगा, ऐप डाउनलोड करने के बाद यूट्यूब पर थोड़ा सर्च कर लेना, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को फ्री टेस्ट मिलते नहीं है। Free test VK knowledge search करना, एक वीडियो मिलेगा जिसमें ट्यूटोरियल है, 30 सेकंड का वीडियो है, उसको देख करके फ्री टेस्ट अटेंड कर लेना। सवाल देखो, 1000 वाट 240 वोल्ट की इलेक्ट्रिक हीटर में उत्पन्न गर्मी की गणना करें जब 5 मिनट के लिए हीटर को चलाया गया हो। देखो भाई, सबसे पहले तो हीट का फॉर्मूला लिखो। क्या फॉर्मूला है? I² RT, उसमें से चलने वाली धारा का वर्ग, रेजिस्टेंस और टाइम। करंट आपको दिया है क्या? नहीं दिया। रेजिस्टेंस आपको दिया है क्या? नहीं दिया। तो आपको एक बात बता दूं, I² into R is equal to power. तो उष्मा पावर इंटू टाइम के बराबर भी होती है। शक्ति इंटू समय, शक्ति ये रही, समय ये रहा। लेकिन एक प्रॉब्लम और, ये जो समय है, ये सेकंड में होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। किस में होना चाहिए? सेकंड में। क्वेश्चन में किस में दिया हुआ है? मिनट में। तो इसको कन्वर्ट और करना होगा, बस इतना सा कर लो, सवाल हल। तो पावर लिख देता हूं 1000 वाट, समय लिख देता हूं सेकंड में, तो 5 मिनट है, 60 सेकंड 1 मिनट में होती है, उससे गुना कर दूंगा। उत्तर कितना आया? 6 5 30, 1 2 3 4, 4 0 इसके आगे और लगा दूंगा। लेकिन my dear, ये जो उत्तर आया ये आया है आपका जूल में। हमें इसे क्या करना है? हमें इसे क्या करना है? किलो कैलोरी में कन्वर्ट करना है। इसको जब किलो कैलोरी में कन्वर्ट करना हो तो 4120 का इसमें भाग और देना है। कि 4.18 होता है वैसे तो, ठीक है ना, तो 4180 का दे दो, वो कोई बात नहीं, राउंड फिगर में आंकड़ा आएगा, क्वेश्चन लगभग उसके बराबर बैठ जाएगा। तो कैलकुलेशन करके मिलान कर लेना भाई, कैलकुलेशन देखो सबकी अलग अलग होती है, ठीक है ना, मैं आपको करके बता देता हूँ, ठीक है ना। 4120 होगा, 418 होगा, है ना, ये सही आया है क्या? 6 5 30, 3 और 1 4, 30 के आगे 4 0 लगानी है, ठीक है। तो ये आपका आएगा 72 पॉइंट समथिंग, तो 72 का ऑप्शन एक ही है, तो डी उत्तर आ रहा है, ठीक है। फिर भी कैलकुलेशन करके प्लीज़ आप इस आंसर का एक बार फाइनल मिलान और कर लेना। तरीका यही रहेगा जो मैंने आपको बताया है, ठीक है, तरीका चेंज नहीं होगा। क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, आ सकता है, इसलिए इस क्वेश्चन को ना कवर जरूर कर लेना। और एक ये देखो मीटर का, एम्पीयर मीटर वोल्ट मीटर की हम रेंज बढ़ा सकते हैं, आपको शायद पता होगा। एमीटर की रेंज बढ़ाने के लिए शंट लगाते हैं, वोल्ट मीटर की रेंज बढ़ाने के लिए मल्टीप्लायर लगाते हैं। यानी एमीटर की रेंज बढ़ाने के लिए मीटर के पैरेलल में रेजिस्टेंस लगाते हैं, वोल्ट मीटर की रेंज बढ़ाने के लिए मीटर के सीरीज में रेजिस्टेंस लगाते हैं। यहाँ सवाल पूछ रहा है शंट की गणना करो, मतलब एमीटर की रेंज बढ़वा रहा है। मान लीजिए ये है मीटर की कॉइल, तो रेजिस्टेंस कहाँ लगेगा? यहाँ पर, यहाँ इस रेजिस्टेंस की गणना करवा रहा है, इसको हम RSH बोलते हैं। आपको इसका फॉर्मूला याद रखना होगा। पहला काम, शंट प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए आपको क्या चाहिए? RM upon N minus 1।
RM upon N minus 1। तो RM का मतलब होता है मीटर का रेजिस्टेंस, कहीं पर दिया ही नहीं है, इसका मतलब सवाल में एरर है, और वास्तव में एरर है। आप निमी की बुक जब खोलेंगे वो इतनी मोटी वाली, तो उसमें ये क्लियरली एग्जाम्पल लिखा हुआ है। मैं अब आपको यहाँ बता देता हूँ, मीटर का रेजिस्टेंस 27 ओम है। अब सुनो, इन्होंने नहीं दिया ना, पेपर में भी नहीं देंगे ये, साला चेक करते ही नहीं है ये, ऐसा का ऐसा ही उठाएंगे। तो फिर आपको वहाँ लॉजिक काम में लेना है और सीधा उत्तर करना है। उत्तर कितना आएगा वो भी मैं बता दूंगा, चिंता मत करो, लेकिन फिर भी याद करो। और अगर वो बाई चांस दिमाग लगा ले और यहाँ संख्या बदल दे तो उत्तर बदल जाएगा, देख लेना, पहले क्लियरली मेंशन होना चाहिए। तो ये 27 ओम था। अब आते हैं एन पर। एन क्या होता है? एन होता है आई बटे I am से निकलता है, इसे गुणक घटक बोलते हैं। देखो यहाँ एम का मतलब मीटर होता है, तो I am का मतलब होता है वह करंट जिस पर मीटर FSD देता है, मतलब फुल स्केल डिफ्लेक्शन दे रहा है, मतलब अभी मेजर कर रहा है। कितनी माप रहा है? 1 milli ampere. अभी वो 1 मिली एम्पियर नाप रहा था। आई होता है वह जहां तक रेंज बढ़ानी है, यानी जो अब हमें मेजर करना है, कितनी करनी है? 10 मिली एम्पियर। तो 10/1, एन कितना आया? 10। बताओ यहां तक बात समझ में आई क्या? रेडी? न्यूमेरिकलों को कोई नहीं बताता इतनी डिटेल से, मैं बता दूं आपको। सब आएंगे क्वेश्चन पढ़ करके बताएंगे कि बेटा इसका ये कर लो। अगर सामने से किसी ने पूछ लिया कि सर आया कैसे, तो मैं हमेशा बोलता आया हूँ जब क्लास में बच्चों को पढ़ाते हैं उनको मैं एक ही बात कहता हूँ कि किसी भी उत्तर का आपको कारण पता होना चाहिए कि ये उत्तर इसका क्यों आया, कैसे आया। कभी नहीं भूलोगे ज़िंदगी में। और अगर सिर्फ पढ़ोगे कि हाँ इसका ये है, हाँ इसका ये है, तो कभी ना कभी भूल भी जाओगे। अभी तो भाई ITI करनी है, ITI के बाद भर्तियों के लिए कंपटीशन लड़ना है। आजकल सिलेक्शन सीधा नहीं होता, उसका भी पेपर होता है, एग्जाम भी। आते हैं पॉइंट पर, वैल्यू रख दो भाई, 27 ओम इसकी जगह रखना है। एन आपने कैलकुलेट कर लिया, 10 आया था, 10 माइनस 1, 27 बटे 9, 9 3 27। रेजिस्टेंस कितना आया? 3 ओम। बताओ सवाल समझ में आया क्या? अगर कोई बच्चा चाह है स्क्रीनशॉट लेना चाहता है तो ले सकता है, ले लो उस चीज़ का। थोड़ा सा अधूरा है, हालांकि मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इस बार चेंज कर देंगे, वो आपको बढ़िया तरीके से देंगे। अच्छा भैया इसको रट लो यार, ये तो पक्का आएगा पेपर देने, जिस दिन पेपर हो जाए ना हमें ज़रूर बताना कि आज हमारा पेपर था और ये क्वेश्चन आए थे। यंत्र में संवेदनशीलता की इकाई क्या है? मापी की सेंसिटिविटी पूछ रहा है। सेंसिटिविटी हमेशा ओम प्रति वोल्ट, किलो ओम प्रति वोल्ट में होती है। तो ये रहा उत्तर। वैसे बेटर कौन सी है अगर ये पूछा जाए तो किलो ओम प्रति वोल्ट है। किलो ओम में भी कंपैरिजन करा ले, जैसे 10 किलो ओम प्रति वोल्ट और 20 किलो ओम प्रति वोल्ट, तो 20 वाला ज़्यादा एक्यूरेट होगा। इससे मतलब मीटर की एक्यूरेसी बढ़ती है। Higher the sensitivity higher the accuracy, यानी जितना हायर होगा सेंसिटिविटी उतनी ही एक्यूरेसी ज़्यादा होगी, मीटर अच्छी रीडिंग देगा। रट लो इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है, आएगा पक्का, पूरी संभावना है सवाल पूछे जाने की। अगला, आवर्ती मीटर का प्रकार क्या है? हमारे नॉर्मल यही वाला काम में लेते हैं। मीटर फ्रिक्वेंसी वाले 8-10 प्रकार का है, वेस्टर्न फ्रिक्वेंसी मीटर और मैकेनिकल रेजोनेंस और इलेक्ट्रिकल रेजोनेंस और रीड टाइप और ये वो। तो हमारा ये यांत्रिक अनुनाद प्रकार का मीटर है। कौन सा है? यांत्रिक। यांत्रिक अनुनाद क्या कहता है? वो कहता है कि प्रत्येक चीज़ की अपनी एक फ्रिक्वेंसी होती है जिसके कारण वो वाइब्रेट करती है। अगर उसको किसी मीडियम में रख देंगे तो माध्यम की भी एक फ्रिक्वेंसी थी, दोनों फ्रिक्वेंसी मैच हो जाएगी तो वो बहुत ज़्यादा कंपन करने लग जाएगी। हमारे इसमें क्या है? यही तो है। ये क्या है? आयरन रीड है, रीड टाइप भी बोलते हैं इसको, वैसे ध्यान रखना, ठीक है। तो जिस फ्रिक्वेंसी के साथ इस पत्ती का कंपन सेट बैठ जाएगा ना, वो पत्ती इतनी तेज़ कंपन करती है कि हमें वो फुली भी नज़र आती है। फ्रिक्वेंसी मीटर से रीडिंग देखी है क्या आपने कभी? देख लेना कभी सप्लाई के साथ लगा के, जैसे फ्रिक्वेंसी आती है ना तो मीटर की सुई ऐसे फुली भी इसे नज़र आएगी। एक्चुअल में फूलती नहीं है, वो कंपन कर रही है। वो एक सेकंड में 100 बार ऊपर नीचे हो रही है, क्योंकि 50 हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी है ना। अपने भारत में ऐसी सप्लाई की फ्रिक्वेंसी 50 हर्ट्ज ही तो है। अगला सवाल देखो, इस प्रकार के प्रकाश व्यवस्था का नाम क्या है? यार लाइटिंग और इल्यूमिनेशन वाले में से ना पक्का क्वेश्चन आएगा। ये देखो डायरेक्ट फोकस जा रहा है, यहाँ मुड़ रहा था लेकिन रिफ्लेक्टर ऐसा लगाया कि टकरा करके ये भी इसी एंगल पर आए, ये भी जा रहा था, ऐसा बनाया कि टकरा कर यहाँ आए, यानी पूरा एक सपोर्ट बना रहा है यहाँ पर, इसीलिए बस इसको सपोर्ट लाइट कहा गया है। क्या है? स्पॉट लाइट है। एक जगह पॉइंट पर जाकर के स्पॉट बनाती है, जैसे रेजर लाइट हो गई वगैरह। और डायरेक्ट लाइटनिंग की श्रेणी में इसे रख लेना, यानी प्रत्यक्ष प्रकाश व्यवस्था में इसे आप रख सकते हो। वैसे ऑप्शन प्रत्यक्ष वाला वो तो आएगा ही नहीं, तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको, तो उत्तर करना है, स्पॉट लाइट है ये, ठीक है। देखो भाई, फ्लड और औद्योगिक प्रकाश व्यवस्था के लिए किस प्रकार की लेते हैं? फ्लड लाइटिंग मतलब होता है बहुत ज़्यादा मात्रा में। फ्लड का मतलब हिंदी में होता है बाढ़, जैसे स्टेडियम हो गया अपना, तो इसके लिए हमेशा डायरेक्ट लाइटनिंग होती है। कौन सी? प्रत्यक्ष प्रकाश व्यवस्था अपन उसको बोलते हैं, ठीक है ना, प्रत्यक्ष प्रकाश व्यवस्था। और एक ये देखो, रिफ्लेक्टर का नाम क्या है? रिफ्लेक्टर मतलब लाइट आए और वहां से रिफ्लेक्ट करके वो चारों ओर विसरित हो जाए, फैल जाए। तो देखो ये है लाइट सोर्स हमारा, यहाँ गया टकरा करके इधर आ रहे हैं, यहाँ प्रकाश गया टकरा कर बाहर आ रहा है, यहाँ गया टकरा करके यहाँ आ रहा है। मतलब रिफ्लेक्टर का काम कौन कर रहा है? ये। और इस आकृति को आपने कभी देखा हो तो हम इसे बोलते हैं परवलय, इंग्लिश में बोलते हैं पैराबोला।
हिंदी में बोलते हैं जंजीर, इंग्लिश में बोलते हैं कैटनरी। अपने ना डीसी सीरीज मोटर का एक डायग्राम बनता है, मैं आपको सेकंड ईयर में करवाऊंगा, अभी तो नहीं है। तो परवलयिक इंग्लिश में बोलते हैं पेराबोला, हिंदी में बोलते हैं परवलय या परवलयिक, इंग्लिश वाला याद रख लो पैराबोलिक। बताओ समझ में आ रहा है क्या? इतना चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर बता रहा हूं, बदले में एक लाइक एक शेयर कर दीजिए फ्रेंड सर्किल में शेयर, जो भी आपके साथ बच्चे पेपर देने वाले हैं उन तक पहुंचाइए यार, वो भी अपने साथ जुड़ सके। सवाल देखो, हीटर में अधिकतम आउटपुट कहाँ से मिलेगी? मैक्सिमम हीट समांतर में मिलती है और सीरीज में मिनिमम मिलेगी, बाकी मध्यम में मिल जाएगी। चारों है, मैं चारों ही बता देता हूँ, है ना। देखो क्या हो रहा है, सबसे पहले इस वाले को देखो, ये लाइन है यहाँ पर आई, ये न्यूट्रल है यहाँ आया और यहीं से इसको मिला। इन दोनों को कुछ ही नहीं मिला, ना इनको फेज मिला, ये ऑफ पोजीशन है क्योंकि दोनों हीटर में फेज कहीं पर भी नहीं मिला। सेकंड वाले पर आते हैं, देखो ये फेज है, यहाँ से होकर के आया, दोनों को मिल गया। ये न्यूट्रल है, एक यहाँ से मिल गया, एक यहाँ से मिल गया, दोनों पैरेलल में जुड़ रहे हैं, फेज न्यूट्रल, न्यूट्रल फेज। तो यहाँ मैक्सिमम पावर मिलेगी, अधिकतम शक्ति इसी में से मिलेगी, पोजीशन नंबर 2 से। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ आए न्यूट्रल इसको मिला, यहाँ आए और इधर से इसको फेज मिला, दोनों सीरीज में आ गए, ठीक है। और यहाँ से देखो क्या हो रहा है, न्यूट्रल इसको मिला और यहाँ से मिला, ये भी सीरीज में आपका, है ना। बस तो फिर मैक्सिमम वाला ध्यान रखना, पोजीशन नंबर 2 करना इसके लिए। अगला सवाल, फ्लेशर की वर्तमान वहन क्षमता क्या होगी? वर्तमान को इंग्लिश में करंट बोलते हैं। करंट कैरिंग कैपेसिटी पूछ रहा है, फ्लैशर दिखाया है, फ्लैशर लगता है डेकोरेटिव लाइटिंग में, मतलब ये वाला मेन है और इसमें एक बायोमेट्रिक स्ट्रिप होती है जो ऐसे ऑन ऑफ ऑन ऑफ बार बार करवाती है। तो इसकी क्षमता कितनी होनी चाहिए, उसकी कैपेसिटी देखो, यहाँ से जितनी भी करंट चलेगी इस फ्लैशर में से होकर आ रही है ना, तो एक ब्रांच, दो ब्रांच और तीन ब्रांच, चाहो तो किरचॉफ का नियम लगा लो। यहाँ से आ रही है और इन तीनों में जा रही है, यानी आने वाली धाराओं का योग जाने वाली धाराओं के योग के बराबर, मतलब 1 2 3, इन तीनों ब्रांच में जितनी करंट आ रही है उतनी यहाँ से आ रही है, फ्लैशर उसी रेटिंग का होना चाहिए। या फिर वैसे देख लो कि तीनों ब्रांच पैरेलल है तो पैरेलल में क्या होता है, करंट हमेशा जुड़ती है। प्रत्येक ब्रांच की करंट 100 मिली एम्पियर है तो फ्लैशर 300 मिली एम्पियर का हो गया।
कितने का हुआ? 300 का। ये रहा आपका डी उत्तर। बताओ बात समझ में आ गई क्या? कोई दिक्कत नहीं है बस। तो फिर क्लास को यहीं रोक देते हैं और है तो सही बात भी करवा देंगे, ठीक है। समय निकाल कर प्रीवियस क्लासेज को देख लो। निवेदन इतना ही करूँगा, थ्योरी आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी ज़िंदगी में। हमारे साथ जुड़े रहो, सेकेंड ईयर भी देना है, भर्ती परीक्षाओं की तैयारी भी करनी है। और प्लीज़ बिना चैनल सब्सक्राइब किए हुए मत देखो यार, बहुत सारे बच्चे देख रहे हैं। और आपसे मैं चाहता हूँ कि प्लीज़ आप इस क्लास को शेयर करें। बहुत धन्यवाद।